हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। भारतीय जनता पार्टी को नया रूप देने व उसे विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बनाने की पटकथा लिखने वाला यदि कोई है तो वह केवल और केवल एक आदमी ही है और वह Amit Shah है। Amit Shah को आधुनिक चाणक्य कहा जाता है। वह आने वाली परिस्थितियों का आकलन समय से बहुत पहले ही कर लेते हैं और फिर अपनी रणनीति को उसी के अनुरूप तैयार कर लेते हैं। Amit Shah ऐसे रणनीतिकार हैं जिसके सामने बड़े-बड़े विरोधी पस्त और असहाय हो जाते हैं। विरोधियों को समझ नहीं आता है कि भाजपा के चाणक्य का क्या काट है। Amit Shah पहले गुजरात की राजनीति में सक्रिय थे, मगर 2014 के बाद वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ केंद्र में अपनी भागीदारी प्रदान कर रहे हैं और समूचे देश में भारतीय जनता पार्टी की पहुंच को बढ़ा रहे हैं। आज उनके नेतृत्व में BJP जीत का दूसरा नाम बन गई है। उन्होंने अपने सूझबूझ से साबित कर दिया कि वह आधुनिक चाणक्य है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे Amit Shah की अब तक की जीवन कहानी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन भी दबा दे, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच जाएंगे। Amit Shah का जन्म 22 अक्टूबर 1964 को महाराष्ट्र के मुंबई में हुआ था। उनके पिता का नाम अनिल चंद्र शाह और माता का नाम कुसुम बहन शाह था। उनकी छह बहनें हैं। 1987 में उनका विवाह सोनल शाह के साथ हुआ। उनका एक बेटा है जिसका नाम जय शाह है। जय शाह की पत्नी का नाम हर्षिता शाह है। Amit Shah के बेटे जय शाह पेशे से एक व्यापारी है और वह फिलहाल राजनीति से दूर है। पेशे से Amit Shah के पिता भी एक व्यापारी ही थे। उनका पैतृक निवास स्थान गुजरात के पाटन जिले के चंदूर में है। वे पढ़ाई के लिए मेहसाणा आ गए थे। Amit Shah हिंदू है, वह जाति से वैश्य है। Amit Shah की प्रारंभिक शिक्षा मेहसाणा में हुई। उन्होंने 1981 में Jyoti higher secondary school Ahmedabad से 12वीं पास की। बाद में उन्होंने गुजरात विश्वविद्यालय अहमदाबाद से बीएससी की। उन्हीं दिनों वे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में भी जुड़ गए थे। Amit Shah एक धनी व्यावसायिक परिवार से आते हैं और उनका आरंभिक जीवन अहमदाबाद में गुजरा है। वे कम आयु में ही पहले संघ से, फिर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एबीवीपी से और आगे चलकर भाजपा से जुड़कर प्रत्यक्ष राजनीति में आ गए थे। आरंभ में उन्होंने शिक्षण के क्षेत्र में रोजगार पाया, मगर बाद में वे पूरी तरह राजनीति से जुड़ गए। बताया जाता है जब Amit Shah Ahmedabad कॉलेज में पढ़ाई कर रहे थे तभी उन्हीं दिनों उनकी भेंट नरेंद्र मोदी से हुई थी। लेकिन आरंभिक दिनों में श्री शाह अपने पिताजी के व्यापार में हाथ बटाया करते थे। भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता उन्हें वर्ष 1985 में प्राप्त की थी। Amit Shah कम आयु से ही संघ से जुड़ गए थे। बाद में वे अखिल विद्यार्थी परिषद के भी सदस्य बन गए। श्री शाह उन्नीस सौ चौरासी में भाजपा ज्वाइन कर ली थी। उन्होंने पार्टी के पहले प्रचारक व बूथ लेवल के कार्यकर्ता के तौर पर काम किया। वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में पहली बार Amit Shah BJP की टिकट पर विधानसभा का चुनाव लड़ा। भाग्य ने उनका साथ दिया और उन्हें अपने पहले चुनाव में जीत मिली। फिर उन्होंने गुजरात विधानसभा सीट पर चार बार लगातार जीत दर्ज की और नरेंद्र मोदी के गुजरात मुख्यमंत्री बनने में राज्य के गृह मंत्री बने। Amit Shah ने अपनी राजनीति की यात्रा आरंभ गुजरात से जरूर की थी, मगर बाद में उन्होंने केंद्र की राजनीति में अपनी भागीदारी सुनिश्चित की। 2014 में उन्होंने प्रधानमंत्री को दिल्ली की गद्दी तक पहुंचाने में अपनी गजब की प्रतिभा का प्रदर्शन किया और उनके मास्टर प्लान के चलते 2014 में बीजेपी की प्रचंड जीत हुई एवं कांग्रेस धाराशायी हो गई। परिणाम यह हुआ कि श्री शाह को भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष नियुक्त किया गया। राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद तो श्री शाह ने बीजेपी को देश के वैसे राज्यों में विस्तार करना आरंभ कर दिया जब बीजेपी के लिए चुनाव को जीतना तो दूर की बात थी, वहां पार्टी के उम्मीदवारों का जमानत तक जब्त हो जाया करता था। श्री शाह ने वैसे राज्यों में भी पार्टी को मजबूत किया। श्री शाह के जबरदस्त मास्टर प्लान के कारण बीजेपी एक जीतने वाली पार्टी बन गई और कुछ राज्यों को यदि छोड़ दे तो देश के करीब करीब सभी राज्यों में बीजेपी की सरकार बन गई, कहीं गठबंधन से तो कहीं अपने बल पर तो कहीं कूटनीति से। श्री शाह की कुशल मैनेजमेंट के कारण उन्हें आधुनिक चाणक्य की उपाधि से सम्मानित किया जाता है। वास्तव में श्री Amit Shah इसके लायक भी है। वह एक सच्चे देशभक्त, राष्ट्रवादी और कुशल रणनीतिकार है। तो दोस्तों, ये थी Amit Shah के अब तक की राजनीतिक की सफर की जीवन कहानी। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।